दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके जी हाँ दोस्तों ये गाना सुनते ही आपके दिलो दिमाग में साल 2002 की हिट रुमांटिक फिल्म दिल है तुम्हारा की याद आ गई होगी जिसे हिट बनाने में समीर का चुलबुला और खुश्णुमा किरदा निभाने वाले अभिनेता की एहम भूमिका रही थी जो अपने साथ ही रंगीला पपेट के साथ पूरी फिल्म में मौज मस्ती करते हुए नजर आये थे लेकिन दोस्तों इस फिल्म को तो रिलीज हुए आज पूरे 19 साल बीच चुके हैं पर इस बीते 19 सालों में समीर का ख आलातों से रूबूरू कराएंगे पर इससे पहले आप इनके लिए इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें फिल्म में समीर का रोल प्ले करते हुए नजर आये अक्टर का नाम जिम्मी शेरगिल है और इनका जन्म 3 दिसंबर 1970 को गोरखपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था लेकिन इन्हें इस फिल्म से कुछ खास पहचान नहीं मिल पाई थी पर जैसे ही इन्हें साल 2000 में आई फिल्म महब्बते ओफर हुई वैसे ही इनकी किस्मत का ताला खुल गया था और करन चौधरी के किरदार में ये पूरी दुनिया में फेमस हो गए थे जिसके बाद खुबसूरत फ्रेंट बने नजर आये थे और इनके इस लवेबल किरदार को आज भी पबलिक बहुत पसंद करती है लेकिन अगर बात करें इनके बदले हुए हालातों के बारे में तो जहां वो फिल्म ही समीर के रूप में कोट पैंट पहने हुए बड़े सुनहरे बालों के साथ अपने चार्मिंग फेस पर प्यारी सी मुस्कुराहट लिए बिना दाढ़ी मूच के काफी हैंडसम गोरे चिट्टे और यंग नजर आये थे वहीं आज ये अपने इंक्यावन साल की उम्र पार कर चुके हैं और काफी स्टाइलिश कपणों जैसे पैंट कोट, शर् लेकिन आज ये पहले के मुताबिक थोड़े से मोटे हो चुके हैं और थोड़ा ओल्ड भी क्यूंकि बढ़ती उम्र के चलते समय के साथ ही काफी बूढ़े नजर आते हैं इनके फेस पर थोड़ी सी जुरियां भी साफ दिखाई देती हैं जैसा कि आप इनकी आज की और प पढ़ाई पूरा कर रहे हैं जिनसे ये बहुत प्यार करते हैं लेकिन आपको बता दें कि दिल है तुम्हारा फिल्म में काम करने के साथ इन्हें 50 हिंदी फिल्मों में और 20 पंजाबी फिल्मों में काम करके अपना दबदबा इंडस्री में बना लिया था इसी के साथ आप आपको बता दें कि इन्होंने वेब शो रंगबाज फिर से और योर ओनर में भी काम किया था और आज ये अपने करियर को बरकरार रखते हुए OTT प्लाटपॉर्म पर प्रसारित हो रही अपनी फिल्म कॉलर बॉम वेब शो में काम कर रहे हैं तो दोस्तों आपको अभी नेता जिम्मी शेरगिल का फिल्मी वाला लुक जादा अच्छा लगा था या फिर आज वाला आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें